अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो उसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए, मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको मेरे रेसिपी के नोटिफिकेशन्स मिल दे रहेंगे आज मैं आपके साथ शेर कर रहे हूँ बहुत ही मॉडन रेसिपी जिसे हम कहते हैं चिकन पॉपकन तो आईए बनाते हैं चिकन पॉपकन यहाँ पर मैंने लिया है 250 ग्राम्स ओफ बोनलेस चिकन जिसे मैंने मिंस कर लिया है मतलब गुमा लिया है आप देख सकते हो दो अंडो यह है ब्रेड क्रंब्स को कुछ दोड़ा सा जाल भून लियो और इसमें मैदा एड खिया है है छीस क्यूब्स नोगा की अपे मेद championships में है जिन्जर गार्लिकर पेस्ट और अब यहा So our children जिंजर गार्लिक पेस्ट नमक और रेड चिली पाउडर और जो ब्रेड क्रम्स का मिक्सचर है उसमें डालेंगे हम 1 तीस्पून गार्लिक पाउडर और 1 तीस्पून और रेड चिली पाउडर इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे चिकन में जिंजर गालिक पेस्ट का और रेड चिली पाउडर का अच्छे से फ्लेवर आना चाहिए अगर हम इसे हाथ से करेंगे तो ज्यादा बेटर है इसमें हमें थोड़ा सा ब्लाक पेपर आड करना है तकरीबन आधा टीस्पून जितना अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे इतना बेटर रहेगा हम इसमें अभी एक टीस्पून विनेगर आड कर लेंगे हम इसमें नेगो पाली भी आड कर सकते हैं फिर से इसे एक अच्छा मिक्स देंगे अब हमें इसके बॉल्स बना लेने है यह आप पर है कि आपको कितने चोटे या कितने बड़े बॉल्स बनाने हैं जिससे मैने ये बॉल बना लिया है इसमें मैं एक छोटा सा क्यूब रख रही हूं चीज का और इसे गोल बना कर रख रही हो ऐसे हम जितना भी हमारा चिकन मिंस है उसका हम लोग ऐसे बॉल्स बना लेंगे यह हमने कुछTI बना लिये है जिसमें हमने बीच में चीज क्यूब रखा हुआ है यह ब्रेडक्रम के मिक्स्चर को अच्छ है मिक्स कर लेंगे अब हमें क्या करना है इन ब्रेडक्रम को पहले एक के मिक्स्चर में ढल कर फिर इसे ब्रेड क्रम में अच्छे से कोट कर लेना है इसी तरह हमें एक-एक करके सारी बॉल्स को एक के मिक्सचर में और फिर ब्रेड क्रम्स के मिक्सचर में कोट कर लेना है यहाँ पर हमारे सारे चिकन पॉपकॉंस रेड़ी हो चुके हैं तेल यहाँ पर गरम करने के लिए लगाया हुआ है देखे कि तेल अच्छे से गरम हो जाए फिर हम लोग यह उसमें डाल देंगे आप देख सकते हो यहाँ पर कि यह फ्राइब हो रहे है और अगर आप चाहे तो इसे बेग भी कर सकते हैं यह पूरा प्रोसेजर फॉलो करने के बाद तेल के बजाए आप इसे अवन के ट्रे में रखकर बस कुछ देल के लिए आप इसे बेग कर सकते हो क्योंकि और यह चिकन मिंस है खीमा है चिकन का तो बहुत वक्त नहीं लगेगा इसे बनने के लिए आप देख सकते हो कि अभी चिकन पॉक्कॉर्ण गोल्डन होने लगे है और यही उनका प्रॉपर कलर है तो और जाद हम इसे डाक नहीं करेंगे इसे एक पेपर टाल पर आप निकाल लीजिए यह हमारी चिकन पॉपकॉर्ण बनकर रेडी हो चुके है आप ज़रूर घर पर इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए बहुत ही बढ़िया बनते हैं यह कर दो बनकर भीजिए बनकर प्रॉपक्ताल बनकर बनकर दोराद हैं ज़रूर्ण प्रॉपक्ताल